आज हम आपको शो करेंगे कि कैसे स्टूडेंट वीजा यूके का एप्लाइ करते हो आप कौन सी वेबसाइट पर जाना है और कैसे आपको पूरी फॉर्म फिल करना है इसमें दो चार ट्रिक क्योशन से रहते हैं तो जैसे से हम आगे पढ़ेंगे वह हम आपको बताएंगे फ्रेंट्स सबसे पहले आप वीजा फोर यूके के साइट पर जाते हो तो यह वेबसाइट है वीजा फोर यूके की इसके अंजर आप अपना अकॉंट रिजिस्टर करत अब जब आप रिजिस्टर करते हो तो इसमें कुछ डिटेल्स आपसे हो लेगा जैसे कि आपका लास्ट नेम करेगा इसमें द्हान रहेगी 17 प्लस आपकी जो 17 से नीचे यूके टियर फूर वीजा आपको शुनी करेगा विदाउट स्पोंसर तो यह देखने वाली चीज ह इसके लाबा आपको डिटेक्स फिल करेंगा है। यह यह लग लाइज हमेशा इंगलेश ही रए करेंगे आप डाले था कि आपका इमीग्रेशन क्लेरंस जो है इसली हो पाए। इसके लाबा आपने अपना इमेल इटरस देना है। पिर फोन नम्र देना है पिर आपनी पास्वर्ड दा अपना डाल ल्याख को आपको याद रखना है प्रेंट्स इनिश्यल आपको जो रेजिस्ट्रेशन करना है कम्प्लीट हो अब आपके बास एक ईमेल आयगा वहाँ से जाकर आपने एक्टिवेट करना है तो हमेल का बीट करते हैं तो फ्रेंड्स यह आपका इमेल के लिए हमने रिजिस्टर किया था यह इमेल आने में आपको पांस से दस मिनट के बीच में वेट करना होता है थोड़ा सा फिर एक यह लिंक आएगा अब आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको आपस वापस लोग निन आइडी में पास पर दालना है रहा है अब आपको आप आप्ट खुद के लिए अपलाई करना चाहते है और उपलाई तो अपलाई वाई करना चाहते हैं इसके अंदर आप सेंगे तेल्स वापस मांग रहा है इसमें सिर्फ आपके पास्पोर्ट नूमर दुपार हमागगे तो यह है erg देट प्रेबल इसके अंजरा आफ द्यान है की करी तीम महीने पहले आप अपिलाई कर सकते हैं जब भी आपको जाना है उसे आपने मेर डाज रहे थे में वाया उसके बाद में लिजाएश ओफिस जो भी आपके नियरेस्टर भी डाल सकते हैं अले इंडिया आपका रिजन्स फोल विजिट स्टुडेंट विजए क्या कि यह स्टेडी पहले है फिर आपने PBS पॉंट वेस्सिस्टम ही आपने सेलेक्ट करना है इसमें 40 पॉंट्स आपको स्कॉर करना होता है इसमें आप जेमरल के अंदर आखते हैं ने फाई अब इसके बाद में फ्रेंट्स आपको सबसे पहले गो टो अप्लिकेशन इसमें आपने अपने परसनल पासपोर्ट सारी डिटेल्स डालनी तो एक बार डिटेल वन बाई वन हम चलते हैं सबसे पहले आगया आपका इनिशल नेम फिर लास्ट नेम अगर है तो यस करिए और वाइस नो पर दीचे है इसके बाद में आपकी टेटर पड़ता है कि प्लेस आपके अपने डाल दें इसके बाद जंडेल्स कोगी नैशनलिटी अगर आपके यादर रही है जोकि नहीं रहती अगर है तो आपको डाल सकते हैं और गोव अबात कुछ सुंगों तृक्स नाग अपकर फबलिक टालना अगरा अब अब इंडिया से पास्पोर्टाओं पहन्याम है इसके बाद एट अब कि ऀए अर अब धार्षय पासपोर्ट दिश्याम है जानु कूछ कि में आपको पासपोर्ट इता की निपक्ड़क्राइब्क नब सबस्याइब पर्ट पासपोर्ट और उपको पासपोर्ट की पुक्राइब आपको पॉस्ट कोड़िया है इसके बाद में आपके तर्ड इंफरमशी, इसके बाद में आपको तर्ड दॉराशन आप इसे पर डाले है इसमें आपका अकमोडेशन का पॉस्ट कोड हो है वो आप में आप कि अधर को डालेगी तो ऐसे आप अधर की लिस्टा जाएगी तो आप कुछ भी डाल सकते हैं उसके अंदर जो भी आपका है इसको उसके बाद प्राइमरी कॉंटेक्ट नूबर इसको सेल करते हैं यह जाएं यह जालेसिन कि प्रेंट्स की यह पार्ट आपकी अप्लिकेशन का अब कंप्रीट हो चुक अब हम चलते हैं दूसरे परस्नल डइटेज और ट्रेवल स्ट्रीश इसके अंदर अपने अपने परसनल टीटेल के देनी है जो कि पहले प्रोइड दरागी तो वह सारी इस जहां लिए है जो भी आपकी एज है जो भी आपके अड्रेस के आप कितने टाइम से रहे हो अपने चीज़ के इसमें डालना है अब कोई प्रिफरेंस से आपकी कॉंटेक्ट टीटेल्स के पभू भी आप सुदाल सकते है तो अब देम से रहे है अगर है तो आप इसके इस करके सुद टीटेल्स डाल दीजिए नहीं हो तो फिर्म पटते है अब ये सारे डिटेल्स प्रिंड्स में से अब कोई यस है तो आप इसके डिटेल्स डाल सकते है अब यह बिल्डिपोर्टेट नो था वह वाल्टिर्लियुट्ट टीपाइट तो एक्स्क्लोजन बोडऱ्िकली यह सारे क्वेशन्स आपको वह देखने के लिए हैं कि आपने कोई कभी आपको डिपोर्ट करा गया या आपने कुछ क्रिमिनल एफेंस करा है तो में लिए अब अब अगर आपने कुछ किया है तो आप यह सकते हैं यह सबसे इंपॉर्टन पॉइंट डिफेंस के इंट्रव्यू अगर हमें लेना तो कौन से लिए हैं तो मेक शूर कि आप इसमें इंग्लेश ही लिए हैं कि अब अपर इंग्लेश नहीं आती तो स्टूड़न किसमें कोई कोई क्योशन नहीं था यह समय था कोई क्रिमिन अप्र अफेंस वगरे के बारे मापसे पूछा गया था कि अधर अधर शूब दो कि अधर शूब शूब इंग्लेश बड़स लिए रिए और अब्याद रसलिये रिए और अभी अवरब अधर अबर अबद्मण को विके तो कर दो एच को जब आए यह दो सेक्षेन हमारे कंप्लेट हुग है, ऐसी तर्स तीसरा सेक्षेन में हम चलेगे कोई डिफिकल्ट क्वेस्टिन अभी तो कि नोगे नहीं नहीं पूछे हैं, सारे इजी क्वेस्टिन ही रहते हैं अब आपनी फैमली टीटेल्स आपको शेर करने हैं सारी मेला से फादर का नाम और उनकी टीट उपर्थ बादर के एक्जेप्टीटों पर ताम देख किसम फिल करें वादर कि समय अबनी प्रूश ये एक्टीटों प्रूज कि अबनी है पर फिर अपने फर्मिली डिटेइज में अगर कोई चिल्डरन है तो उनके आप टिल डाल सकते हो अधर्वाइस आप इसको सेब परेंगे हैं और अगर यह द्रीन हो जाता है तो यह हो गया है तो यह सेक्शन भी हमारा कंप्लीट होगा अगला हम चलते हैं मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए यह इसलिए आप से पूछा जाता है कि आपने कभी वहाँ ट्रीटमेंट लिया है तो फिर आपको उसकी सारी डिटेल देनी होती है अधर वाइस आपको अब हैल्स इंश्रेंस लेना होगा बस और अगर हम मेंली नो परते है क्योंकि यूके में आपको अन्हस फ्री जाता है क्योंकि आप इंश्रेंस आपको लेना कंपल्सी दिया है वह एंड आफ जब हम उसको सब्मिट करेंगे है अब को तब उसका प्यमेंट हमें करना होगा है फिर टीर फूर स्टूर्ट इटेल्स यह आपका जो कैश लेटर औ जिसे स्पॉंसर लाइसेंस नमबर यह आपका एक्शली कॉलेज का लाइसेंस नमबर होता है इसमें आपके जो भी उनिवर्सिटी है वो आप डाल सकते है यह यह यूनिवर्सिटी पर पोस्कोड आप डाली है आपको एफोल्डेटर पर आपको मिलेगा वहाँ साथ देखेंस को यह आपने डाल देखेंस नमबर यह आपको कैश लट रहा है यूनिवर्सिटी से फीस पे करने के बार उसका आपको नमबर डालना है आपको टाइटल ऑफ कोर्स बिजमस मैनेजमेंट यह भी आपने देखना है आपने कैश लेटर को और एक्जेक्ट सेंग को चीज़ लिखनी है इसके बाद में लेवल ऑफ कोर्स इसमें एंट्यूएफ लेवल जो भी आपको उसमें दे रखा है वो आपने डालना है स्टार इसमें डालना है इसमें डालना है जहां पर आपको यूवर्सिटी का में जो साइट रही यह अलग अलग कैंपस होते हैं जो आपको एक्च्वल साइट है आपको में डालना उसके पॉस्ट कोट शाया जैसाओ बेज़निस इपार्टमेंट का जो भी अड़र्स एक वह आपको तो इसमें ڈाला है बाद पाद में अलग संक पार है इस खालना है इसमें डालना तो जाइख यूख करनाला है इसमें अगर यह वाला क्षेशन बेसिकली ऐसा है कि अगर आपके पॉर्टफोलियो या आर्टवर्क आपका कुछ है तो यह करना है और फिर इसमें लिखना है कि जैसे आपने पॉर्टफोलियो दे जाता आपका तभी आपका सेलेक्शन होगा अगर यह आप कड़ते हैं तो यह मेक शूर कि आप पॉर्टफोलियो की डिटेल्स आपकी वीजा फाइल के साथ भी लगाएं English Language Requirements आपके कैसे रही है तो उसमें दो चीजे रहती है या तो आपके पास आइंट से या यूर स्पांसर इस हायर एडुकेशन स्टिटल्ट यह भी आप रात सकते हैं Are you required to obtain ATAS यह सिर्फ टेक्निकल कोर्स में ही requirement होती है तो आप अपना देखिए कि अपर कोर्स में आपके requirement है तो यह करके उसको नमबर आपके Maintenance fees आपने 1035 into 9 करना है minimum जो शो करना है तो हम इसमें एक बार के लिए 10500 कर रही है Have you have any of your courses been paid? Yes एक full amount आप रुपे करना होता है अगर नहीं करते हैं तो जो remaining amount है fees का वो 28 days के लिए आपके शो करना होती है और cash की receipt आपकी cash letter में जो आपने fees पे करिए उसकी confirmation cash letter में देनी होती है और अगर accommodation का आपने pay कर रहा है तो yes कर के बता दीजिए otherwise नहीं कर सकता है तो बलसरी नहीं है आपको तो friends या आपको cash letter के उपर एक show करेगा और अगर accommodation के कुछ कर रहा है आपने तो उसको yes कर सकते हो उसके अगला है फिर do you receive support from financial sponsor that meets तो अगर आपको scholarship को अगरा मिली तो उसके details आप दे सकते हैं आपके remaining fees है तो उसके details आपको देनी है do you have money in your own name yes करना है इसको और आपके name भी नहीं है तो father mother की details में डालनी है what original documents are you supplying? इसमें सबसे पहले तो में bank statement और दूसरा bank certificate इसमें सबसे important चीज़ है friends जो आपकी वह है bank logo इसमें कंपल से रिया आपका bank statement में और bank see दोनों चीज़ें ध्यान रखें कि Stephen आपका नहीं उपाएगा points claim अब फ्रेंट्स यह सबसे important question है कि इसमें 30 points आपके cash letter गें 10 points आपके maintenance points के आप 40 points total लगेंगी आपके तो अगर आप 40 points score करते हो तो आपको वीजा कोई problem नी आएगी और वह हो जाए तो यह था पूरा form जिसको आपने ऐसे fill करना है इसमें ज्यादा time नहीं लगता maximum half nr mark कर दें तो यह भी green हो गया अब बचा additional information तो आपको अगर अलग से additional information देना चाहते हो तो इस section में आप provide कर सकते हो कि क्यों आपको वीजा मिलना चाहिए उसका रोड़ा डेटेल आप दे सकते हो और नहीं भी देते हो तो ऐसा को प्रॉब्लम है नहीं पिर आप confirm application कर दो दो इसके बाद फ्रेंट्स ही आप details इस बार complete re-check कर लें की कौन सी details आपके कोई गलत कर नहीं डाल दिया आपने और अगर आप सारह वापस confirm कर लेंगे और सब सही है तो submit application दो इस रवाइस return to application करके और और re-check इसमें कर सकते हो आप यह आपका हो गया home complete अब sign declaration आपने कर लेंगे इसमें आपने सिर्फ अपना नाम डालना है यह आपको declaration sign हो गया इसके बाद BRP collection location आपने डालना है इसना मतलब है कि आपका जो वीजा है पासपर्ट पर एक मीनित आएगा उसके बाद आपने वापर आपको लेना है biometric card तो वह आपको इस address में जाएगा आप चाहूँ जो चूज कर सकते है या तो आपका residential या आपका sponsor और यह confirm बाग इसको save and close कर देंगे friends और अब बचाह आपका appointment book करने का तो आप इसमें date सेलेक्ट कर रहेंगे सबसे पहले का appointment location में भी मुझा है जो भी आपको location चाहिए वह आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हो appointment type इसमें priority है, super priority है और PBS tier 4 student है super priority में आपको save day visa मिलेगा, priority में within 5 days मिलेगा और PBS tier 4 standard appointment आपको लेनी होती है अगर आप कोई भी additional cost नहीं देना चाहते तो super priority में आपको 89,000 लगेंगे extra लेकिन सुबह आप file submit करोगे और शाम को visa मिल जाएगा decision जो है 24 hours में आपको दे देते हैं अब यह आपने date book कर लिए अपनी इसके बाद आपने time book कर लिए अपना और यहां तक का काम आपका complete होगा फ्रेंट से अब लास्ट में आपको IHS payment करना आपका health insurance और उसके बाद में visa fees पे करना है अब यह प्रेंट करेगा आपको immigration surcharge की website पर यहां पर आकर आपको अपना payment करना है और इसके बाद में आपको पना visa का fees payment करने और appointment sheet आपको इस मिल जाएगी और आपका visa form और appointment आपको साथ पहें है प्रिंट कर लें और उसके बाद में आपको चेक लिस्ट एक बार go through कर लें कि कौन कौन से documents आपको चीए तो mainly cash letter है आपका SOP, LOR, original documents, police clear in certificate और आपका financial financial को समझने के लिए आप पुराने videos चेक कर सकते हैं जिसके अंदर हमने आपको detailed financials for UK visa शो करा है यह थी complete process आपकी UK visa के लिए और कोई information आपको चाहिए तो आप हमें email drop कर सकते हैं comment छोड़ सकते हैं और subscribe जरू करिए friends, thank you so much